अस्सलाम वालेकुम dear students, this is SirNasimZulfiqar और आज हम सेकेंड ईयर English में डिस्कस करेंगे uh, जो हमारे पास नॉवल बुक है the prisoner of Zenda, उसके कुछ MCQs को डिस्कस करेंगे और ख़ास तौर पर उन MCQs को डिस्कस किया जाएगा जो कि पास पेपर में uh, कराची बोर्ड में आ चुके हैं लास्ट टेन ईयर्स के अंदर। तो डिटेल में उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा, चूँकि आप जानते हैं कि 50% आपका जो सिलेबस है वो MCQs बेस्ड होने वाला है, English के साथ भी ऐसे होने वाला है। तो इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा MCQs की मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की प्रिपरेशन की ज़रूरत है। तो वैसे तो मैंने the prisoner of Zenda पर लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन करके भी मैंने इसको जो है वो आपको वीडियोस अपलोड कर दी है, समरी भी बता दी है इसकी, ठीक है। और वन क्लास में जो नाइन्टी मिनट्स का जो lecture था the prisoner of Zenda का, वो भी मैंने अपलोड कर दिया है। तो इससे पहले कि आप MCQs के सोल्यूशन की तरफ आएँ, मैं आपसे आपको एडवाइस करता हूँ कि पहले आप आ, उन लेक्चर्स को, स्टोरीज़ को पहले समझें the prisoner of Zenda की, then हम पास पेपर के MCQs को सॉल्व कर पाएंगे। तो ठीक है, बढ़ते हैं हम अपने फर्स्ट MCQs की तरफ। और फर्स्ट MCQs है वो 2019 और 2014 में आया है कि honour is superior to love is the message conveyed in, कि इज़्ज़त जो है वो मोहब्बत से ज़्यादा बरतर चीज़ है। ये वो पैगाम है जो इस नावल के अंदर जो है वो क्या किया गया है, इस नावल के अंदर बताया गया है। तो ये तो सिंपल सी बिल्कुल एक बात है कि the prisoner of Zenda इसका आंसर होना चाहिए, because इसी नावल को हम डिस्कस कर रहे हैं। Because इसी नावल के अंदर जो है वो ये बताया गया है कि इज़्ज़त जो है वो मोहब्बत से बढ़ता रहे। तभी प्रिंसेस फ्लाविया ने अपने मोहब्बत रॉल्फ रोसेनडाइल को छोड़ दिया और अपने शाही घराने एल्बर्ग फैमिली की इज़्ज़त की खातिर वो उन्होंने किंग रोडोल्फ एल्बर्ग से शादी की। तो इसका जो है वो ए ऑप्शन जो है वो उसका करेक्ट ऑप्शन है, that is the prisoner of Zenda. बाकी Hamlet, Macbeth, far from the madding crowd, ये सब तो हमारे वैसे भी कोर्स के अंदर नहीं है। एक बार इस तरह से भी ये 2014 में जो MCQs आया था, ये इस तरह से आया था कि आ, लिखा हुआ था कि the message of the prisoner of Zenda is dash. अब उस मैसेज के अंदर आपको ये सिलेक्ट करना था MCQs के अंदर, चॉइस के अंदर, कि honour is superior to love, ठीक है। So I this is the first MCQs. Second MCQs की तरफ बढ़ते हैं जो 2018 में आया है, and it is the name Jacob's ladder to the pipe was given by, कि जेकब्स लेडर पाइप को जो नाम दिया था वो किसने दिया था। अब ये आप जानते हैं जेकब्स लेडर एक ऐसी पाइप थी जो कि ओल्ड कैसल के अंदर जो किंग का सेल था, जहाँ पर किंग को कैद किया गया था, उसकी विंडो से वो कर्व होते हुए आ रही थी आ, जो है वो मोट की तरफ, दलदल की तरफ, जो वाटर मोट एक था उस पर आ रही थी। तो ये इसको जो है वो नाम किसने जेकब्स लेडर के किया था। जेकब्स लेडर से मुराद तो याकूब अलैहिस्सलाम की सीढ़ी होती है। तो जैसे कि हमने जो है वो पढ़ा था अकॉर्डिंग टू नॉवेल, मैंने इसकी स्टोरी कंप्लीट आपको बताई थी कि जेकब्स लेडर जो है वो ड्यूक माइकल के हुक्म पर बनाया गया। ड्यूक माइकल ने ऑर्डर दिया था उसको बनाने का।
और जब इसको बनाया, और किसने बनाया, किसने था? बनाया था इसको जोहान और मैक्स हॉफ ने। जोहान और उसका जो भाई था मैक्स हॉफ, उसने उसको बनाया था। और जब वो ये बना रहे थे या जब वो ये अर्दन वेयर जेकब लेडर लगा रहे थे किंग के सेल में विंडो से, तो उस वक्त वहाँ पर रूपर्ट ऑफ हेंजू खड़ा था, मौजूद था। और रूपर्ट ऑफ हेंजू और बादशाह भी कमरे के अंदर मौजूद थे, किंग रुडोल्फ एल्फबर्ग। तो किंग रुडोल्फ एल्फबर्ग ने पूछा रूपर्ट ऑफ हेंजू से कि what is this, कि ये क्या है, ये तुम क्या लगे, क्या लग रहा है मेरे कमरे में। तो रूपर्ट ऑफ हेंजू तो उसको सच्चाई नहीं बताना चाहता था कि भाई इसकी इस कि इस पाइप की मदद से आपको मार के फेंक दिया जाएगा इस पाइप से। उसने ये कहा कि it is an improvement in the Jacob's ladder, कि याकूब अलैहिस्सलाम की सीढ़ी पे एक बेहतरी है। तो ये जो निक नेम था जेकब्स लेडर का वो किसने पेश किया, तो ये क्लियर हो चुका होगा। तो डी ऑप्शन करेक्ट है, रूपर्ट ऑफ हेंजो। ठीक है, so this is the second MCQs. Now हम थर्ड MCQs की तरफ बढ़ते हैं। ये भी 2018 में आया था कि से I am Christian और say I am jealous are words spoken by, कि कहो मैं एक क्रिश्चियन हूँ या कहो कि मैं जेलस हूँ, ये वो अल्फाज हैं जिनको बोला किसने। तो एक्चुअल में ये अल्फाज जो है वो किसके हैं, वो ये आवाज़, ये अल्फाज हैं मैडम एंटनी डी मोबैन के, कि जब रुडोल्फ रजनडाइल मिलने के लिए जाता है समर हाउस में, या समर हाउस में मैडम डी मोबैन रजनडाइल को मिलने के लिए बुलवाती हैं, तो वहाँ पर वो पूरे डिटेल में बताती हैं कि ड्यूक माइकल ने किस तरह से एक प्लान बनाया है तुम्हें मारने का और ख़ुद रूरिटानी के तख्त पर कब्ज़ा करने का। तो रजनडाइल फिर वो पूछता है कि आप मुझे ये सब क्यों बता रही हैं, मतलब आप तो ड्यूक माइकल से मोहब्बत करती हैं तो आप ये क्यों बता रही हैं। तो फिर उसके जवाब में जो है वो मोबैन ने ये जुमले कहे थे कि से I am Christian और से I am jealous, ये कहो कि मैं एक ईसाई हूँ या कहो कि मैं जलती हूँ। तो ये जल रही थी किससे, प्रिंसेस फ्लाविया से, क्योंकि फ्लाविया जो है ड्यूक माइकल फ्लाविया से शादी करना चाहता था, इस वजह से क्या थी कि वो जेलस थी मोबैन फ्लाविया से, ताकि ड्यूक माइकल उनसे शादी ना कर सके। So C option is the correct one, Antony de Mauban. Next fourth हमारे पास MCQs है, ये भी 2018 में आया कि Max Hoff was stabbed to death by dash, कि मैक्स हॉफ को किसने मारा था। तो ये जो चैप्टर था a night outside the castle, इसके अंदर मैक्स हॉफ की डेथ के बारे में था। मैक्स हॉफ जो जोहान का भाई है, और आप जानते हैं कि वो मैक्स हॉफ रखवाली करता था किसकी, जेकब स्लेटर की। तो वो रात के वक्त था, तो वो रात के वक्त अपनी कश्ती जो कि जेकब स्लेटर के सामने थी उस पर जो है वो लेटा हुआ था, सो रहा था और राइफल उसके साथ मौजूद थी। तो जब रजनडाइल ने उसको वहाँ पर देखा तो उसने उसको स्टेप किया, मतलब उसको खंजर खोप कर उसको मार दिया। तो इसको किसने मारा था भाई, ए ऑप्शन करेक्ट है, रजनडाइल ने इसको मारा था मैक्स हॉफ को। ठीक है, तो ये जो एक्सप्लेनेशन मैं दे रहा हूँ आपको डिफरेंट MCQs की, तो वो भी आप जहन में रखें ताकि आपको एक पता हो, एक बैकग्राउंड पता हो कि इस MCQs के ये आंसर क्यों है। वरना आंसर तो अगर आपके पास पास्ट पेपर्स हैं, सॉल्व्ड टेन ईयर्स हैं, तो उसमें भी आंसर्स तो लिखे हुए ही होते हैं, बट हमें ये इसको समझना होता है कि आखिरकार इसके ये आंसर किस वजह से है, इसके पीछे रीज़न क्या है।
फिफ्थ MCQs है वो काफ़ी आया है भाई 2014 में, 15 में, 17 में, 18 में, चार साल आया है ये टेन ईयर्स के अंदर कि the immediate heir to the throne of Ruritania was, कि बिल्कुल अगला वारिस कौन था रूरिटानिया के तख्त का, ठीक है, मतलब किंग रुडोल्फ के बाद जो अगला वारिस था वो कौन था। तो आप जानते हैं कि only legal heir to the throne of Ruritania was Princess Flavia, तो वो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। प्रिंसेस फ्लाविया जो है वो वारिस थी रूरिटानिया के तख्त की, इसी वजह से ड्यूक माइकल जो है वो उनसे शादी करना चाहता था ताकि वो खुद बादशाह बन जाए। लेकिन Duke Michael was not the heir to the throne because he was born by a morganatic marriage, तो वो एक मॉर्गेंटिक मैरिज से पैदा हुआ था जिसकी वजह से वो बादशाह नहीं बन सकता था। तो इमीडिएट ईयर कौन हो गए? प्रिंसेस फ्लाविया हो गए। सिक्स MCQs है, ये 2018 में आया था, 2018 में, कि to a man of spirit opportunities are duties these, अच्छा आगे मैंने यहाँ पर इसमें कुछ लाइन में भूल गया हूँ, ये आगे लिखा हुआ था कि these words are spoken by, ये अल्फाज किसने कहे थे कि एक जोशीले इंसान के लिए मौक़े जो है वो फ़राइज़ होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ ड्यूटीज़ होते हैं। तो ये जो है वो रजनडाइल ने कहा था, रडल्फ रजनडाइल ने। तो C option is the correct one. Seventh MCQs है, 2018 में आया था कराची बोर्ड में कि सर एंथनी होप हॉकिंस जो कि नॉवलिस्ट हैं, किसके, the prisoner of Zenda के, besides being a novelist was also a novelist तो थे ही, नॉवलिस्ट के साथ वो क्या थे, तो नॉवलिस्ट के साथ आ, वो थे असल में एक, ही वॉज अ लॉयर, ठीक है, नॉवलिस्ट के साथ जो है वो एक लॉयर भी थे, वो एक वकील भी थे। तो A option is the correct one, ठीक है। सो नेक्स्ट हम आते हैं MCQs नंबर एट पर, टू थाउजेंड एटीन का ये MCQs है कि the narrative of the adventures of prisoner of Zenda is told by, कि prisoner of Zenda की जो की जो कहानी है इसको सुनाने वाला कौन है। तो मैंने आपको बताया था introduction of prisoner of Zenda में कि ये कहानी फर्स्ट पर्सन नैरेटिव है कि जिस पर सब कुछ बीती है वही सब कुछ सुना रहा है। तो असल में इस कहानी को सुनाने वाला है Rudolf Rassendyll. D option is the correct one. Rassendyll की ज़बानी हम ये सारी बातें समझ रहे हैं इस नावल के अंदर। जहाँ जहाँ पर रजनडाइल ने आई लिखा, जहाँ जहाँ पर नॉवल में आई लिखा हुआ है कि I went there, I was thinking, तो आई से मुराद यहाँ रजनडाइल है। तो रजनडाइल कहानी सुनाने वाला है, स्टोरी टेलर है यहाँ पर, तो नैरेटिव उसी ने सुनाया। That's why इस स्टोरी को हम फर्स्ट पर्सन नैरेटिव कहते हैं, क्योंकि जिस पे बीती है वही सुना रहा है। अगर बीती किसी और पे है, सुना कोई और रहा है, तो it is called a third person narrative. Ninth MCQ हमारे पास है, ये भी 2018 में आया था कि Rudolf Rassendyll's play acting as the king continued for a period of, Rassendyll ने जो एक्टिंग की थी एक बादशाह के तौर पे कितने अरसे तक ये चलती रही, तो इसका ऑप्शन है बी थ्री मंथ्स। तीन महीने तक जो है वो क्या हुआ कि वो एक्टिंग करता रहा बादशाह बनने की। और ये ख़ुद उसने आखिरी लास्ट सेकंड लास्ट चैप्टर के अंदर या सॉरी लास्ट चैप्टर के अंदर उसने ये बात बताई थी।
तो उसमें उसने ये बताया था ना कि I had been a king for three months, ठीक है, कि मैं तीन महीने तक जो है वो एक बादशाह रहा था रूरुटानिया का। टेंथ MCQs है, 2017 में आया, the language of Ruritania was dash. तो रूरुटानिया की ज़बान क्या थी, वो क्या बोला करते थे? तो असल में उनकी ज़बान थी बी जर्मन, जर्मन लैंग्वेज बोला करते थे। इसकी एक एविडेंस, इसको याद रखने का तरीका ये भी है कि देखिए जर्मन्स अपने नाम के साथ वॉन लगाते हैं, वी ओ एन वॉन। और आप कुछ नाम ऐसे देखते हैं इसके अंदर, रूरुटानिया के अंदर कुछ लोगों के नाम जिनके नाम के साथ वॉन लगा हुआ है, जैसे फ्रिट्स वॉन टर्लिनहिम, या फ्रिट्स का जो कज़न था स्टैनिस्लेस वॉन टर्लिनहिम, या फ्रिट्स की जो महबूबा थी हेल्गा वॉन स्टॉफसेन। तो ये सब नामों में जो वॉन लगा हुआ है तो वॉन असल में जर्मन लगाते हैं और ये जर्मन लैंग्वेज के अंदर वॉन नामों में लगाया जाता है। जैसे ये हमें साबित होता है कि जो लैंग्वेज है रूरुटानिया की वो जर्मन है। रजनडाइल चूँकि जर्मन, फ्रेंच, इंग्लिश तीनों ज़बानें अच्छी तरह बोलना जानता था, तो इसके लिए तो उनको उसको मसला नहीं हुआ रूरुटानिया के अंदर, वो ईजिली बात कर लिया करता था वहाँ के लोगों से। और साथ में साथ में जो है वो फ्रेंच भी आती थी रजनडाइल को, क्योंकि वो उसने जो मोबैन को ख़त लिखा था तो वो फ्रेंच में लिखकर उसने उसको दिया था। जो नोट लिखा था उसने ना जोहान के हाथों जो भिजवाया था कि हेल्प माइकल हेल्प चिल्लाने के लिए, तो वो भी उसने फ्रेंच में लिख कर दिया। तो फ्रेंच आती थी, इंग्लिश तो आती ही है चूँकि इंग्लैंड का था, बाकी जर्मन भी आती थी उसको, रजनडाइल को। ओके, एलेवेंथ MCQs हमारे पास है, दैट इज़ टू थाउजेंड सेवनटीन में जो आया था कि ball as referred to in the prisoner of Zenda means, कि प्रिजनर ऑफ जेंडा के अंदर जो बॉल का तज़किरा किया गया है तो उसके क्या मतलब है। तो ये आप जानते हैं बॉल हम असल में कहते हैं, बी ऑप्शन करेक्ट है इसका, वैसे डांस पार्टी। और बॉल अरेंज किसने करवाया था? सेप्ट ने करवाया था। सेप्ट के हुक्म से बॉल अरेंज हुआ था, एक डांस पार्टी। चूँकि प्रिंसेस फ्लेविया के नाम को लोग ड्यूक माइकल के नामों के साथ जोड़ रहे थे, जिससे ड्यूक माइकल को काफ़ी पज़ीराई मिल रही थी, तो सेप्ट ने यही चाहा कि एक जो बादशाह सलामत शहज़ादी के एजाज़ में, उनकी ऑनर में एक बॉल अरेंज करें जिसमें वो उनके साथ डांस करें, ताकि जो रूरुटेनियन पीपल हैं उनको पता लग जाए कि असल में there is still some love between King Rudolf and Princess Flavia. Next MCQs, MCQs number twelve है, 2016 में आया कराची बोर्ड में कि the Jacob's ladder was a dash. Jacob's ladder क्या था? तो आप सब जानते हैं कि जेकब्स लेडर असल में एक पाइप थी, एक पाइप जो विंडो से लेकर निकलती थी कहाँ, मोड़ तक जाती थी। ठीक है, C option is the correct one. MCQs thirteen है, 2010 में आया, 2016 में आया कि the man imprisoned in Zenda was, Zenda में किसको कैद किया गया था, किसको कैद, किस मर्द को कैद किया गया था जेंडा के अंदर? तो इसका आंसर हो जाएगा, सब आप जानते हैं, बी रुडोल्फ एल्फबर्ग, कि किंग रुडोल्फ एल्फबर्ग को वहाँ पर कैद किया गया था ओल्ड कैसल के अंदर। अच्छा, अगर ये MCQs आ जाए तो women imprisoned in Zenda was, तो वो कौन सी औरत थी जिनको जेंडा में कैद किया गया था? तो she was madam Antoinette Mauban. तो मैडम एंटनी मोबैन को ड्यूक माइकल ने उनके जो है वो न्यू कैसल के अंदर उनको कैद कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट MCQ नंबर 14 है, 2016 में आया था कि Johann was Black Michael's dash. Johann Black Michael का क्या था? तो वैसे जोहान के बारे में हमेशा लिखा हुआ है हमारे बुक में, जोहान द ड्यूक कीपर, कि वो ड्यूक कीपर था। अब ड्यूक कीपर से मुराद देखो दो चीज़ें हो सकती हैं, हाउ डॉग कीपर तो नहीं हो सकता, गेम कीपर भी नहीं हो सकता, ये तो हाउस कीपर होगा या गेट कीपर होगा, ठीक है। तो जोहान असल में क्या था, he was actually the house keeper of Black Michael. Black Michael के जो घर था कैसल ऑफ जेंडा था, उसका रखवाला था वो, उसकी रखवाली उसी के ज़िम्मे पर थी, जोहान द ड्यूक कीपर इसलिए हम उसको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्टींथ MCQs है, 2016 में आया कराची बोर्ड में कि Rudolf Rassendyll was aged dash. Rudolf Rassendyll की उम्र कितनी थी, किस उम्र का था, मतलब during the course of the novel, तो उसकी उम्र थी 29, 29 साल थी, ठीक है। अगर अच्छा मैडम एंटनी डी मोबैन की अगर एज पूछी जाए तो वो 32-33 के बीच उनकी एज थी। और अगर रूपर्ट ऑफ हेंजो की एज पूछी जाए तो he was 23 years old, वो 23 साल का था। सिक्सटीन MCQs है, ये भी 2016 में आया कराची बोर्ड में कि the capital of Ruritania is, Ruritania का कैपिटल कौन सा शहर है? तो आप जानते हैं कि जिस शहर के अंदर कैसल ऑफ कैसल मौजूद है, पैलेस मौजूद है बादशाह का, और वो क्या है, स्ट्रेल्सो है। और इस स्ट्रेल्सो में कि जो है वो कैथेड्रल के अंदर कोरोनेशन सेरेमनी भी हुई थी। तो स्ट्रेल्सो जो है वो it is actually the capital city of Ruritania, जहाँ पर बादशाह का तख्त व ताज मौजूद है रूरिटानिया के। नेक्स्ट MCQ नंबर 17 है, the villain in the prisoner of Zenda. Prisoner of Zenda का विलन या एंटागोनिस्ट नेगेटिव कैरेक्टर कौन है, नेगेटिव रोल किसने सर अंजाम दिया है? सेप, फ्रिट्स, ड्यूक माइकल और जोसेफ के अंदर, इन चारों में अगर आपको नेगेटिव कैरेक्टर मिल जाए विलन तो दैट इज ड्यूक माइकल, ये जिसको ब्लैक माइकल भी हम कहते हैं वो विलन है। नेक्स्ट MCQs है 18 MCQs 2015 में आया कि the woman who sacrifice her love for the sake for our country was, कि वो कौन सी औरत थी जिसने अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दिया अपने मुल्क की खातिर। तो ये जाहिर सी बात है, ये आप जानते हैं she was princess Flavia, जिसको मोहब्बत थी रडल्फ रजेंडाइल से, लेकिन उसने रजेंडाइल से शादी ना की, बल्कि वो मलका बनकर रही अपने आ, आ, स्टेट के, अपने रूरिटेनियन कंट्री के, ठीक है। तो उसने सेक्रीफाइस किया था अपनी मोहब्बत को अपने मुल्क की खातिर। नाइनटीन MCQ है, ये भी 2015 में आया कि you have found yourself as a wise king and a brave man was stated by, कि तुमने ख़ुद को बनाया है एक, एक अक्लमंद बादशाह और एक बहादुर आदमी, ये किसने कहा ये अल्फाज? तो ये आप जानते हैं कि जब रडल्फ रजेंडाइल को जब स्ट्रेल्सो से बाहर जाना था जेंडा, मतलब ड्यूक माइकल से मुकाबला करने के लिए, तो रजेंडाइल पहले जाता था किया किसके घर, मार्शल स्टेकन्स के घर। और मार्शल स्टेकन्स के घर जाकर उसने जो है वो प्रिंसेस फ्लाविया की रखवाली, उसकी गार्डन जो है वो मार्शल स्टेकन्स के कंधों पर डाली और बताया कि मैं जो है वो ड्यूक माइकल से लड़ने के लिए जा रहा हूँ जेंडा।
तो फिर उस पर जो है वो मार्शल स्टेकेंस ने कहा था कि तुमने खुद को साबित किया है एक अक्लमंद बादशाह और एक बहादुर आदमी। तो C option is the correct one, Marshal Stakens. Twenty MCQs है ये 2010, 14, 15 तीन साल आया कि, और वेरी सिंपल एक बहुत आसान MCQs है, Duke Michael was killed by dash. Duke Michael को किसने मारा? तो आप जानते हैं ड्यूक माइकल को मारने वाला था रूपर्ट ऑफ हेंजो। तो रूपर्ट ऑफ हेंजो ने उसको मारा था by means of a sword, उसको जो है वो तलवार के ज़रिए रूपर्ट ऑफ हेंजो ने मारा था। तो A option is the correct one. MCQs number 21 है, 2015 में आया कि Rudolf Elphberg is Princess Flavia's dash. Rudolf Elphberg Princess Flavia के कौन थे? Cousin, friend, step brother, uncle. तो ऑल you know कि पहले तो वो कज़न तो थे, फर्स्ट कज़न थे प्रिंसेस फ्लेविया के किंग रुडोल्फ एल्फबर्ग, और उसके साथ वो फियांसे भी थे, फियांसे मतलब मंगेतर भी थे, उनकी शादी होने वाली थी प्रिंसेस फ्लेविया से। ट्वेंटी सेकेंड MCQs है, 2014 में आया कि Anthony de Mauban was liked by, Anthony de Mauban को कौन पसंद करता था इन चारों में से? De Gautet, Bersonin, Rupert of Hentzau, Black Michael. तो इन चारों में से अगर बात की जाए तो सी ऑप्शन आप जानते करेक्ट है, रूपर्ट ऑफ हेंजो पसंद करता था एंटनी डी मोबैन को। और वैसे तो अगर इसके अलावा एक और एक शख्स था जो है वो कि जो कि एंटनी डी मोबैन को पसंद किया करता था और वो फ्रांस के शहर पेरिस में रहता था, ही वॉज बर्ट्रम बर्ट्रन। तो बर्ट्रम बर्ट्रन जो कि क्रिटिक, एक न्यूज़पेपर का वर्सिफायर था, तो वो भी एंटनी डी मोबैन को पसंद किया करता था। इन और चार ऑप्शंस की बात की जाए तो रूपर्ट ऑफ हेंजो पसंद करता था। ट्वेंटी थर्ड MCQs है, 2014 में आया। अच्छा, ये पास्ट पेपर में जब मैं चेक कर रहा था तो उसके अंदर ये गलती है, वहाँ लिखा था Jacob's ladder was connecting. Jacob's ladder किन दो चीज़ों को जोड़ रहा था? तो जेकब्स लेडर तो एक पाइप है, तो वो तो इन चारों में से Zenda and Ruritania, Zenda and Jacob's house, Strelsau and Zenda, new and old castle of Zenda, ये किसी को नहीं जोड़ता था साथ में। वो जैसे एक पाइप थी जो ओल्ड कैसल से निकल कर मोट की तरफ आ रही थी, वो किसी दो चीज़ों को जोड़ नहीं रही थी साथ में। तो असल में इसमें होना चाहिए था drawbridge. Drawbridge was connecting, drawbridge किन दो चीज़ों को जोड़ रहा था? तो आप जानते हैं ड्रॉ ब्रिज जो है वो ओल्ड कैसल को न्यू कैसल ऑफ जेंडा के साथ जो है वो जोड़ता था, और जिसकी चाबी किसके पास थी? ड्यूक माइकल के पास थी। रात के वक्त ड्रॉ ब्रिज को खींच लिया जाता था और दिन के वक्त उसको दोबारा सेट कर दिया जाता था अपनी जगह पर। तो इसका ऑप्शन डी होगा। अगर ये, अगर क्वेश्चन ये हो कि drawbridge was connecting which two things, तो वो न्यू और ओल्ड कैसल को साथ में जोड़ता था। ट्वेंटी फोर्थ MCQs है जो कि 2011, 13, 14 तीन साल आया कराची बोर्ड में। Duke Michael was a duke of dash. Duke Michael कहाँ का ड्यूक था? तो ये was a duke of Strelsau, तो वो स्टेल्सो का ड्यूक था। गवर्नर भी आप कह सकते हैं कि वो जो है वो स्टेल्सो का गवर्नर था ब्लैक माइकल, जो कैपिटल सिटी है रूरिटेनिया का। ट्वेंटी फिफ्थ MCQs है, 2014 में आया ये कि my liege means, तो माई लीज के मतलब होते हैं मेरे आका या माय लॉर्ड, उर्दू में, इंग्लिश में कहे तो माय लॉर्ड, उर्दू में कहे तो मेरे आका। जैसे फर्स्ट टाइम में भी द एबट ऑफ कैंटरबरी के अंदर आपने ये पढ़ा होगा, है ना, कि my liege I would if it were known, I never spend nothing but what is my own. जो एबट ऑफ कैंटरबरी के अंदर था, मेरे आका मुझे लगा आप जानते ही होंगे कि मैं कुछ खर्च नहीं करता सवाए वो जो कि मेरा है। और यहाँ पर माई लीज कहाँ पर आया, काफ़ी वर्ड जगहों पर आया है prisoner of Zenda novel के अंदर माई लीज का वर्ड, कि जब, अ, सेप्ट, फ्रिट्स और रजनडाइल वो शूटिंग लॉज से निकल कर, अ, जो है स्टेल्सो की तरफ आ रहे थे, तो जब स्टेल्सो, जब वो ट्रेन स्टेल्सो के पास पहुंची तो स्टेल्सो शहर के टावर्स और स्पायर्स वगैरह दिखाई देने शुरू किए। तो सेप्ट ने फिर जो है वो द, हल्की आवाज़ में कहा था, अ, रजनडाइल से कि योर कैपिटल माई लीज, मतलब मेरे आका आपका दारुल हुकूमत आ गया। तो this is the twenty fifth MCQs. Now we have the twenty sixth one. छब्बीसवां MCQs हमारे पास है, 2013 में ये आया कि Madame de Mauban belong to dash. Madame de Mauban कहाँ से ता-, कहाँ से ताल्लुक़ रखती थी? तो जैसे कि इनके नाम में डी आ रहा है, मैडम एंटोनी डी मोबैन, तो डी जिनके नाम में आता है वैसे भी वो फ्रेंच होता है। और नॉवल के अंदर भी पढ़ा था हमने कि पेरिस के अंदर ही मुलाकात हुई थी पहली रजनडाइल की फ्लेविया से, सॉरी रजनडाइल की मोबैन से। तो मैडम डी मोबैन असल में फ्रांस से बिलोंग करती थी, फ्रांस के शहर पेरिस में रहा करती थी। ये विडो थी, एक बेवा खातून थी। ट्वेंटी सेवन्थ MCQs है, 2013 में आया था कि if love were the only thing I could follow you in rags is uttered by. अगर मोहब्बत ही वाहिद चीज़ होती दुनिया में तो मैं तुम्हें फटे पुराने कपड़ों में भी तुम्हारे पीछे पीछे आती। ठीक है कि अगर मोहब्बत ही सब कुछ होती तो मैं रैक्स में भी क्यों ना होती, मैं पुराने बोसीदा कपड़ों में क्यों ना होती, लेकिन मैं तुम्हारा पीछा करती, मैं तुम्हारे पीछे आती। ये किसने कहा ये? तो ये आप जानते हैं, ये प्रिंसेस फ्लाविया के अल्फाज हैं। लास्ट, सेकंड लास्ट या थर्ड लास्ट चैप्टर के अंदर जब लास्ट मीटिंग हुई थी, when there was a last meeting between Rassendyll and Flavia, तो वहाँ फ्लेविया ने कहा था रजनडाइल से कि अगर मोहब्बत ही वाहिद चीज़ होती तो फिर मैं फटे पुराने कपड़ों में भी तुम्हारे साथ होती। फिर वो उसने भी कहा था अगर मोहब्बत तुम्हारे लिए भी सब कुछ होती तो फिर तुम बादशाह को मरने के लिए छोड़ देते कैसल ऑफ जेंडा में और उसको बचाते नहीं। तो मोहब्बत से ज़्यादा ऑनर या इज्जत फ्लेविया ने कहा था एक बड़ी चीज़ है। ट्वेंटी एट्थ MCQs है, 2012-13 में आया कि Rudolf Rassendyll was the younger brother of dash. Rudolf Rassendyll छोटा भाई किसका था? तो वो आप जानते हैं लॉर्ड रॉबर्ट बर्लिस्टन का छोटा भाई था वो, जिसको यहाँ पर सिर्फ आप बर्लिस्टन लिखा हुआ है तो Burlesdon will be the correct one. तो लॉर्ड रॉबर्ट बर्लिस्टन जिसका निक नेम था बॉब, और उनका घर था पार्क लेन लंदन के अंदर। तो ये सिंपल MCQs है। ट्वेंटी एट्थ MCQs है, 2013 में आया कि due to jealousy against Princess Flavia Black Michael was betrayed by dash. Princess Flavia से जलने की वजह से ब्लैक माइकल को धोखा किसने दिया? तो ब्लैक माइकल को धोखा उसी ने दिया जिस जो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी ब्लैक माइकल से, and she was Madame Antoinette de Mauban.
Twenty ninth MCQs है, दो हज़ार बारह तेरह में आया कि the group called the six headed by Rupert are in fact, कि जो द सिक्स थे, द सिक्स स्काउंड्रल्स कह लें आप इसको, कि माइकल के जो छः लोग थे, छः लोगों का जो ग्रुप था जिनकी सरबराही कर रहा था रूपर्ट ऑफ हेंटज़ू, वो दर हकीकत थे, वो असल में थे क्या? तो bodyguards, adviser, king servant, lawless murderer. Yes you are right, they the correct option is D, lawless murderer, मतलब कातिल थे जो किसी भी कानून को फॉलो नहीं करते थे और ड्यूक माइकल के बोलने पर कोई भी गला वो काट सकते थे। तो जिसको ड्यूक माइकल ने अपने एवल वर्क्स को, अपने शैतानी काम को परफॉर्म करने के लिए उन छः गुंडों को उनसे रखा था, जिसका लीडर था Rupert of Hentzau. So this is the, the option is correct option is D, lawless murderers. Thirtieth MCQs है, 2011 में आया कि the hero of the novel prisoner of Zenda, hero का भी आ सकता है या फिर प्रोटैगोनिस्ट भी आ सकता है। Protagonist and hero they both are same in the novel. तो हीरो कौन है इस नॉवेल का? आप सब जानते हैं Rudolf Rassendyll was the hero of the novel, while villain Black Michael है। Thirty one, thirty first MCQs है, 2010-11 में आया कि the passenger travel by the same train by which Rassendyll went from Paris to Ruritania, कि वो कौन सा पैसेंजर था जो रजनडाइल के साथ सेम ट्रेन में आया था पेरिस से रूरिटानिया, तो रूरिटेनिया, तो वो कौन थे? तो आप जानते हैं कि जो ट्रेन में उनकी हमसफ़र थी, फेलो ट्रैवलर थी, पेरिस से जो है वो रूरिटानिया आते हुए, she was madam Antoinette de Mauban. तो मैडम डी मोबैन के साथ वो आया था पेरिस से बैठकर, अगरचे दोनों ने एक दूसरे को देखा भी था वहाँ पर, एक बिल्कुल अपोजिट एक दूसरे के सामने बोगी के अंदर बैठे थे रेलगाड़ी के। हाँ, लेकिन जब ड्रेसडन में जब वो उतरा, अखबार में उसने देखा कि भाई ड्रेसडन पर border city between Ruritania and Germany, तो वहाँ से वो उतरा, उसने अखबार में पढ़ा कि कोरोनेशन सेरेमनी एक दिन लेट हो गई है, तो फिर वो उस ट्रेन को छोड़ दिया जो स्ट्रेल्सो जा रही थी और उसकी जगह जेंडा के ट्रेन में वो सवार हो गया। तो एक हद तक मतलब के लिए पेरिस से लेकर रूरिटानियन बॉर्डर मतलब ड्रेसडन तक वो साथ ही रहे थे एक ही ट्रेन के अंदर। ठीक है, that was thirty first MCQs. Thirty second MCQ 2010 में आया कि Rudolf Rassendyll was invited to summer house by, Rudolf Rassendyll को समर हाउस में किसने दावत दी थी, जिसकी वजह से उस वहाँ पर टी टेबल इंसिडेंट भी पेश आया था। तो दावत दी थी असल में मैडम एंटनी डी मोबैन से ने, और किस लिए दावत दी थी और किसकी हुक्म पर दावत दी थी? ड्यूक माइकल के बोलने पर मैडम डी मोबैन ने समर हाउस में बुलाया था रजनडाइल को। और रजनडाइल अकेले तो नहीं गया था, उसके साथ सेप्ट गया था जो गेट पर रुका हुआ था। और जब फ्लेविया के साथ जब मीटिंग चल रही थी समर हाउस के अंदर, तो जो तीन गुंडे माइकल के आए थे वो तीन फॉरेनर्स थे, मतलब डिकार्ड, बर्सोनिन और डिकॉटेट, और जिस पर जो है वो टी टेबल से फाइट की थी रजनडाइल ने उनसे, और डिकार्ड को गोली मारकर उसके शोल्डर पर उसको ज़ख्मी कर दिया था। तो ये समर हाउस इंसिडेंट था इसके अंदर।
थर्टी थर्ड MCQs है 2010 में है कि Fritz von Tarlenheim was in love with dash. Fritz von Tarlenheim को मोहब्बत किससे थी, किससे मोहब्बत करता था वो? तो फ्रिट्स वॉन टर्लेनहेम की मोहब्बत थी Countess Helga, Countess Helga von Strofzin जिनका पूरा नाम है, जो कि दोस्त हैं, बॉसम फ्रेंड है किसकी, प्रिंसेस फलाविया की। तो वो Countess Helga was in love with Fritz von Tarlenheim, they both loved each other. और एट द एंड चैप्टर हमने ये देखा भी कि काउंटेस हेल्गा की शादी फ्रिट्स वॉन टर्लेनहेम से हो गई और उनका एक बेबी भी था at the end of the novel. So this is all about the MCQs of Prisoner of Zenda. So thank you very much my dear students for watching and thank you very much for your support. Uh, if you like my lecture then please subscribe my channel if you are new in my channel and share my lectures as much as you can with other students too. So if you have any question regarding any of the MCQs of past papers then you can ask me in the comment section. या Whatsapp नंबर है, आप उस पर भी पूछ सकते हैं। तो आ, चलो दोबारा नए तरह के लेक्चर के साथ एक नई चीज़ को पढ़ाने के लिए, एक नई बात को बताने के लिए जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो आपके लिए, उसके साथ मैं हाजिर हूँगा। तो तब तक के लिए आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलेंगे दोबारा। अल्लाह हाफिज़।